नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel market mover पे। स्क्रीन पे सात रुपये का एक स्टॉक लगाया हूँ, जिस स्टॉक पे आज बहुत भयानक तेज़ी थी। इवन इफ़ द मार्केट क्या हो रहा था, पूरा गिर रहा था, उसके बाद भी आज निफ्टी ने दिखाया कि जिस हिसाब से उस पर अभी तक का हाई पे हाई, हाई पे हाई देखा देखा गया, आज इसमें बहुत बड़ी करेक्शन आई है और ये करेक्शन और भी डिप हो सकता है क्योंकि मार्केट पूरा हिल चुका है। आज साढ़े चार सौ पॉइंट से भी ज़्यादा निफ्टी ने करेक्शन दिखाया है और आपको मैंने कहा था कि निफ्टी में करेक्शन देखने को मिल सकता है, तो सचेत रहिएगा। और निफ्टी फिफ्टी के इंडेक्स से जो भी शेयर्स आपने बाई कर रखा उसमें से किसी में आप प्रॉफिट बुक कीजिए या ना कीजिए, कुछ खास स्टॉक्स पे प्रॉफिट बुकिंग आपको करनी चाहिए थी इस डिप का एंजॉय करने के लिए। मैंने आपको कल एक वीडियो प्रोवाइड करवाई थी जो वीकली कॉल होता, मैंने आपको एक स्टॉक बताया था। देखिए ये स्टॉक था एमसिस और इसमें मैंने आपको बताया था कि पूरे वीक पे तेज़ी देखने को मिल सकती है। आज इतने बड़े करेक्शन के बाद भी स्टॉक पॉजिटिव पे क्लोज किया है। इवन आपने अगर सुबह सुबह इस पे पोजीशन बनाया होता 365 पे, तो देखिए इस स्टॉक पे अच्छा खासा मोमेंटम दिखा, साठ रुपये प्लस था ये स्टॉक। बट मार्केट में इतनी भयानक गिरावट आएगी किसी को पता नहीं था और स्टॉक पे क्या हुआ, पूरा मार्केट में गिरावट ही गिरावट देखने को मिला। वहीं अगर आप इस शेयर को देखिएगा, ये शेयर है none other than Genius paper and boards limited, तो इस स्टॉक पे 15% की तेज़ी देखने को मिली। क्या इस स्टॉक पे पोजीशन बनाना चाहिए, क्या है इसके फंडामेंटल्स? और मैंने आपको कहा था कि हर दिन एक ऐसा पेनी कैटेगरी का शेयर मैं आपके पास प्रेजेंट करूंगा जिस पे बहुत ज़्यादा तेज़ी रहेगी, तो आपको क्या करना है ये डिसाइड करने के लिए आपको कुछ डेटा चाहिए होगा और वो डेटा मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगा। और आज ये स्टॉक उतरा है आ, हमारे लिस्ट पे, जीनियस पेपर 15% से भी ज़्यादा तेज़ी थी इस स्टॉक पे आज। इस स्टॉक पे आठ रुपये पचहत्तर पैसे का हाई बना था और ये दिन भर तेज़ी रही। क्या करती है कंपनी, क्या है इसके फंडामेंटल्स, क्या है इस स्टॉक का बिजनेस मॉडल, सारी चीज़ें समझेंगे। देखिए स्टॉक का नाम से ही आप समझ पा रहे हैं कि पेपर इंडस्ट्री से बिलोंग्स करती है कंपनी और बेसिकली जो इनका मेन सेगमेंट है पेपर पे वो है क्राफ्ट पेपर। जी हाँ, मैन्युफैक्चरिंग ऑफ क्राफ्ट पेपर इनका बिजनेस है। और देखिए कंपनी बहुत छोटी कंपनी है, माइक्रो कैप, तो ध्यान से पैसे लगाने के बारे में सोचिएगा। Return on capital employed, return on equity कुछ बहुत बेहतरीन नहीं है, डिविडेंड नहीं पे करती है, फेस वैल्यू एक रुपये का, एक रुपये का है और डेट के हिसाब से अगर देखा जाए तो डेट नहीं है ज़्यादा, बट प्रमोटर्स की होल्डिंग में थोड़ी सी छेड़खानी है। इसे और डेटा डिटेल्स पे देखने देखना हमें बनता है। देखिए स्टॉक पे चौदह पंद्रह रुपये का हाई था और इसी साल का हाई है, सॉरी इस साल का हाई नहीं है, ये मैक्सिमम चार्ट स्ट्रक्चर मैं आपके पास प्रेजेंट कर रहा हूँ। ये आपका हाई है 2018 के फैब पे ये स्टॉक तेज हुआ था, क्योंकि पेपर इंडस्ट्री पूरी तेज थी 2018 में। कुछ स्पेशल गवर्नमेंट के तरफ से अनाउंसमेंट की जा रही थी पेपर इंडस्ट्री पे, तो इसी समय ये स्टॉक चला था जीनियस पेपर। अभी फिर से चलना स्टार्ट किया, क्या इस पे बनना चाहिए? तो देखिए मैं आपको क्वार्टर ऑन क्वार्टर रिजल्ट्स भी दिखाऊंगा आपके सामने। 2017 के दिसंबर क्वार्टर से 2020 के सितंबर क्वार्टर तक का रिजल्ट एनालिसिस है यहाँ पे। देखिए कंपनी का प्रॉफिट साढ़े आठ करोड़ से प्लस थी, इवन सॉरी पाँच करोड़ के आसपास में थी, और ये प्रॉफिट धीरे धीरे करके आ, एक क्वार्टर पे माइनस पे गई है। और ओवरऑल अगर सीन देखा जाए तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर कभी कम कभी ज़्यादा, बहुत ज़्यादा गैप है, कभी लाखों में प्रॉफिट कभी करोड़ों में प्रॉफिट। तो मैं आपको इस पे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे दिखाना चाहूँगा कि बहुत ज़्यादा ग्रो नहीं की है कंपनी अपने प्रॉफिट पे। देख लीजिए ईयर ऑन ईयर बेसिस पे इस साल भले इस स्टॉक पे तेज़ी रही है और कंपनी का डेट स्ट्रक्चर थोड़ा सा कम हुआ, तो बहुत ज़्यादा कम नहीं हुआ, देखिए फिर भी कंपनी के पास डेट है। और सबसे इम्पॉर्टेंट है कैश फ्लो। तो देखिए कैश फ्लो क्या है कंपनी का, 2020 के मार्च में 14 करोड़ का नेट कैश फ्लो माइनस पे दिख रहा। तो इतने सारी चीज़ें देखने के बाद में प्रमोटर्स की होल्डिंग देखना बनता। 2017 से प्रमोटर्स की होल्डिंग पे वो 2 पॉइंट जो प्लेस्ड है वो 2.49 या 45 परसेंट का वो शुरू से है। तो ये ओवरऑल सीन बैठता है इस कंपनी का। जाहिर सा बात है अगर आपने नीचे पे माल लिया है तो एंजॉय कीजिए इस रैली को और एक सर्टेन लेवल पे जाके इस स्टॉक पे पोजीशन काटने के बारे में सोचिएगा, लंबे समय तक कैरी नहीं कीजिएगा जीनियस पेपर को। अगर आपने नीचे के लेवल्स पे बाई किया है तो, अगर आपने बाई नहीं किया जो क्लियरली अवॉइड कीजिए इस स्टॉक को। हो सकता है ये स्टॉक आठ नौ रुपये नौ रुपये प्लस जाने के बाद में फिर इसमें करेक्शन आ जाए, तो फिर आप क्या सोचिएगा, आपको ऐसा लगेगा कि हम लोग फंस गए। तो फंसना ही नहीं है, इस स्टॉक पे बनना ही नहीं है। अगर नीचे के लेवल्स पे चार पाँच रुपये पे किन्होंने ख़रीदा होगा, डेफिनेटली मुझे नहीं लगता कि कोई रिटेल निवेशक है जो इस पे माल उठा के रखा होगा। जब तेज़ी आती है उसके बाद इस स्टॉक पे हमारे जैसे जो छोटे निवेशक हैं वो बनते हैं और जो नीचे के लेवल्स पे ऑपरेटर्स बने हुए रहते हैं वो अपना प्रॉफिट काटते हैं और आपका पैसा क्या हो जाता है, कम हो जाता है। इसीलिए हम लोग कुछ नहीं करेंगे, वेट एंड वॉच करेंगे। निफ्टी में बड़ा करेक्शन आया है, उम्मीद है निफ्टी फिर से करेक्ट हो सकता है। जी हाँ, निफ्टी फिर से करेक्ट हो करेक्ट हो सकता है। तेरह हज़ार चार सौ का बहुत ज़बरदस्त स्ट्रांग सपोर्ट था, इसके बाद तेरह हज़ार का बहुत बड़ा सपोर्ट है।
थर्टीन थाउज़ेंड टूटा, मार्केट में बहुत डिप देखने को मिलेगा। आज इस, आज निफ्टी ने थर्टीन थाउज़ेंड वन हंड्रेड समथिंग का लो बनाया है। अगर कल ये ब्लीच नहीं होता और आने वाले कुछ दिनों में ब्लीच नहीं होता तो ऊपर के तरफ अब थर्टीन थाउज़ेंड फोर हंड्रेड और फाइव हंड्रेड के बीच में एक रेजिस्टेंस फेस करेगी निफ्टी। अगर उससे पार करता तो फिर बुलिशनेस बुल्स हावी होगा मार्केट पे, नहीं तो मंदी आपको देखने को मिल सकता। तो किसी भी स्टॉक पे अभी मेरे हिसाब से अगर आपने पोजीशन नहीं बनाया तो वेट एंड वॉच कीजिए, मार्केट हो सकता है आपको बहुत ज़्यादा सरप्राइज़ करे, बहुत ज़्यादा सरप्राइज़। किसी को कुछ नहीं पता। आज का कॉन्ट्रैक्ट नोट्स अगर आप देखिएगा तो आपको बड़ी हलचल दिखेगी नीचे की तरफ, बहुत ज़्यादा सपोर्ट नीचे घिसका हुआ है। अभी कुछ भी कहा नहीं जा सकता। मैं आपको क्लियरली ये चीज़ कहूँगा कि अगर आपने पोजीशन नहीं बना रखा है तो डेफिनेटली आप थोड़ा सा वेट एंड वॉच कीजिए, ज़्यादा बेटर होगा। और जीनियस पेपर को मेरे हिसाब से अवॉइड करना चाहिए। अगर मुझसे कोई पूछेगा तो मैं इस पर ट्रेडिंग नहीं करूँगा, चाहे कितने भी परसेंटेज की तेज़ी आई हो। डेफिनेटली अगर नीचे पे अगर मैंने माल ख़रीदा होता तो धीरे धीरे करके मैं अपने माल को काटता जाता और प्रॉफिट बुक करता जाता। तो ये मेरी राय है, बाकी आपकी मर्जी होगी। वीडियो पे सारी चीज़ें दिखाया है मैंने, इस अपडेट से आप अपना डिसीजन बेहतर कीजिए, यही मेरा काम है। मैं आपको बताता रहूँगा हर दिन वो स्टॉक जो आपको हो सकता है थोड़ा सा परेशान कर सकता। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हमारा चैनल विजिट करने के लिए, हमारे वीडियोस देखने के लिए, हमें अप्रिशिएट करने के लिए। स्टॉक पे, किसी भी स्टॉक पे पोजीशन बनाने से, बाई या सेल करने से पहले खुद की स्टडी एनालिसिस कीजिएगा। This is my disclaimer. मैं मिलता हूँ फिर से एक नए वीडियो के साथ। Thank you.